हैं सांसारिक जीवन में अगर कोई पद प्रतिष्ठा पाता है समाज से तो प्रधानमंत्री बनता है, राष्ट्रपति बनता है, मंत्री बनता है, लेकिन वो क्या करता है? वो अपने अनुसार चलता और चलाता है युग के अनुसार। तो आज देख ही रहे हैं, कल देखे ही हैं, फिर कल देखने को मिलेगा ही। यही भगवान गीता में कहे हैं कि जो हो रहा है अच्छा है, जो हुआ वो भी अच्छा, जो होगा वो भी अच्छा ही होगा। पर हमारा सनातन ये कहता है कि हम मन में ही रामराज की स्थापना कर लें, अपने हृदय में करें तो रामराज की स्थापना हो गई। और रामराज की स्थापना बहुत ज़रूरी है पूरे विश्व मानव परिवार के लिए।
इस मंदिर की बात की जाए, मंदिर में कौन कौन सी क्रियाएं होंगी, कौन कौन से भजन वगैरह का पाठ्यक्रम होगा?
इस मंदिर में अयोध्या से ही सात मूर्ति आ रहे हैं जो अवधी भाषा में ही रामचरितमानस का अखंड पाठ करेंगे। 24 घंटा, 26 घंटा, 30 घंटा लगता है, उसका समय निर्धारित नहीं होता है, वो संपूर्ण पाठ होता है। जब तक वो पाठ शुरू होगा जब तक चलेगा। और उसके बाद भोग, भगवान की आरती, भजन, फिर भंडारा है। भंडारा का क्रियाक्रम तो सुबह से ही चाय जलपान सब कुछ राम जी के नाम पर चलता ही रहेगा। और कार्यक्रम इस प्रकार के कार्यक्रम इस प्रकार का है कि 21 तारीख को 9 बजे श्री रामचरितमानस अखंड पाठ का आयोजन रखा गया है, जो पूजन शुरू होगा और विधिवत पूजन करके और फिर अखंड पाठ शुरू हो जाएगा। जो दूसरे दिन 22 तारीख को हमारे संपूर्ण होने पर हवन, आरती, फिर भोग, भगवान का भंडारा, भव्य तैयारियां, मंदिर का श्रृंगार, संध्या दीप उत्सव यही मनाया जाएगा। सभी भक्तों से यही अपील भी किया गया है, पूरे देशवासी से हम करेंगे कि यही होना चाहिए, अपने अपने हृदय में रामराज की स्थापना करना चाहिए। अच्छा था त्रेता में तो माता कैकेयी, कौशल्या, सुमित्रा जी का, लक्ष्मण भाई का साथ था, भरत जी का, शत्रुघ्न का, विश्वामित्र, वशिष्ठ जी कुलगुरु थे। पर आज ये जो समस्या आया था ये हमारे सामाजिक और सांसारिक लोगों के बीच में था, ये आज जो सुलझ गया और जो मंदिर का कार्य भव्य तैयार हो गया, जो स्थापना हो रही है, ये बहुत बहुत उत्तम काम हो रहा है मानव जन प्राणी के लिए। क्योंकि मनुष्य सदा ही ऋणी है अयोध्या से, अयोध्या का, क्योंकि मनु शतरूपा के जर से मानव की रचना हुई है और मनु शतरूपा का कुल है, खानदान है, परिवार है। जैसे आज हम सब की पीढ़िया दर पीढ़िया चलती आ रही है, वैसे ही राजा रामचंद्र जी का ये पीढ़िया है और वहीं से मनुष्य का उत्पत्ति हुआ है। इसलिए सदा ही ऋणी है अयोध्या हर एक मनुष्य के ऊपर। इसलिए जय श्री राम।
जो धार्मिक संस्थान हैं उनको क्या क्या कहना चाहेंगे आप विशेष तौर पर? ये धर्म धार्मिक कार्य है और ये जो त्यौहार है किस तरह मनाया जाए?
नहीं, ये त्यौहार तो ऐसे देखा जाए, समझा जाए तो हर एक मनुष्य प्राणी के लिए है, नर नारी के लिए है, चाहे वो धर्म कोई भी हो, धर्म से कोई बहस नहीं है। यहाँ एक इष्ट की आदर है और उस इष्ट में राम मर्यादित हैं, पुरुषोत्तम मर्यादित रामचंद्र हैं। ये मनुष्य के लिए ही रामचरितमानस की रचना तुलसी बाबा भव्य किए हैं। तो इसलिए हर धर्मों में, हर मंदिर में, गुरु घर में, मस्जिदों में, सब में ही दीपावली के रूप खड़ा होना चाहिए देश से, जो पूरा विश्व ही मनाए कि भारत एक ऐसी संस्कृति है जो धरती पर जो आध्यात्मिक है और आध्यात्मिक का पहचान देता रहता है सनातन।
हर एक धर्म में, हर एक मनुष्य के दिल में आज एक रावण स्थान कर चुका है। क्या लगता है कैसे मारा जाए इस रावण को?
नहीं, अब उस त्रेता के रावण को तो सामना करना पड़ा भगवान को, पर इस रावण को सामना नहीं करना पड़ेगा सामने आकर समक्ष। लेकिन यह रावण अपने आप ही अपने उस कगार पर चले जाते हैं जो नास्तिक विचार के कारण।